Hello everyone and welcome back to Sunidhi Economics classes. I am Sunidhi Arya. I teach economics on this channel. फिलहाल मैं statistics को कवर करा रही हूँ जितना भी economics के लिए रेलेवेंट है। इस सीरीज में मैं अभी तक सैम्पलिंग मेथड्स को करा चुकी हूँ। सैम्पलिंग मेथड्स के अलावा प्रोबेबिलिटी है और सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन है। पूरा statistics होलिस्टिकली कवर करने में कुछ ही टॉपिक बचे हैं। अगर आप statistics को किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पर्सपेक्टिव से पढ़ना चाहते हैं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट को एक बार एक्सप्लोर कर सकते हैं। इस वीडियो में हम दो कॉन्सेप्ट को समझेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे कि जेनरिक स्टैंडर्ड एरर क्या होता है, फिर हम समझेंगे स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन क्या होता है, फिर स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चंस जो होते हैं वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब हमें समझना है कि स्टैंडर्ड एरर होता क्या है। स्टैंडर्ड एरर जो होता है वो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है। स्टैंडर्ड डेविएशन जो होता है वो किसी भी statistics का हो सकता है, किसी भी एक पर्टिकुलर statistics का ही होना ज़रूरी नहीं है। यानी कि अगर मैं आपको स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन पढ़ा रही हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि केवल स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन होता है, standard error of proportion, variance सब आप एक तरीके से निकाल सकते हैं। लेकिन हम क्योंकि स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन पे फोकस कर रहे हैं तो हम स्टैंडर्ड एरर ऑफ statistics की जगह स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन का यूज करेंगे। अब ये होता क्या है, जितना भी स्टैंडर्ड डेविएशन होता है ना सैंपल मीन्स का, पॉपुलेशन मीन्स के आसपास, उसको हम स्टैंडर्ड एरर बोलते हैं। यानी कि मैं अगर आपको समझाना चाहूँ, मैंने आपको लास्ट वीडियोस में बताया था कि सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है। पॉपुलेशन होती है, पॉपुलेशन से हम कुछ सैंपल्स को ड्रॉ करते हैं और जब हम सैंपल्स को ड्रॉ करते हैं ना तो कुछ गलतियां हो जाती हैं। यानी कि अगर हम पॉपुलेशन से सैंपल्स निकाल रहे हैं, हमने एक सैंपल निकाला फिर दूसरा निकाला, तो ज़रूरी तो नहीं है ना कि जो सैंपल है वो एडिक्वेटली रिप्रेजेंट करें। अगर हम कितना भी केयरफुली सैम्पलिंग कर लें, कुछ भी कर लें, पर फिर भी कई बार चांसेस होते हैं कि कुछ ना कुछ गलती हो जाती है। जो सैंपल होता है वो अप्रोक्सीमेटली बेस्ट मेजर होता है, वो एब्सोल्युटली बेस्ट मेजर नहीं होता है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, जो मीन होता है, जो सैंपल होता है, उसके मीन के आसपास जितना भी डिस्पर्जन है, यानी कि मीन जो है सैंपल जो हमने निकाला है उसका आसपास वो कितना स्कैटर्ड है, जब हम वो देखते हैं तो वो हमें सैम्पलिंग एरर और स्टैंडर्ड एरर को देता है। ठीक है, अब मैं आपको बताना चाहती हूँ कि स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते कैसे हैं। अगर आपको डिटेल में स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना सीखना है with proper numericals and examples, उसके लिए आप स्टैंडर्ड डेविएशन वाली वीडियो को देखिएगा। लेकिन फिलहाल मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि स्टैंडर्ड डेविएशन हम कैसे निकालते हैं, मैं उसको थियोरेटिकली बताती हूँ। कोई ऑब्जर्वेशन हमें गिवन है, हम सबसे पहले उसका अर्थमेटिक मीन निकालते हैं। फिर सपोज ये जो पांच ऑब्जर्वेशन है, इन पांच ऑब्जर्वेशन में से वन बाय वन हम अर्थमेटिक मीन को सब्ट्रैक्ट करेंगे, फिर उसका स्क्वायर करेंगे। जो स्क्वायर करके आएगा पांचों ऑब्जर्वेशन का, उसको हम समेशन करेंगे और फिर समेशन करने के बाद जो हमारा फाइनल आंसर आएगा उसको हम फाइव से यानी कि टोटल नंबर से डिवाइड कर देंगे। इस तरीके से हम स्टैंडर्ड डेविएशन को कैलकुलेट करते हैं। देखिए, मैंने आपको बताया स्टैंडर्ड एरर डेविएशन होता है। अब अगर हमारे पास हंड्रेड या फिर थाउजेंड ऑब्जर्वेशन है। तो हम स्टैंडर्ड डेविएशन को कैसे कैलकुलेट करेंगे, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो उस केस में क्या होता है, हमारे पास एक फॉर्मूला होता है, हम एक फॉर्मूले को यूज करते हैं और फॉर्मूला हम कैसे यूज करेंगे, जब हम पॉपुलेशन को स्टडी करेंगे सैंपल निकालने के लिए तो हम दो चीज़ों को देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि जो पॉपुलेशन है वो फाइनाइट है और पॉपुलेशन के अंदर स्टैंडर्ड डेविएशन या वेरिएंस हमें पता है, यानी कि पॉपुलेशन के अंदर अगर वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन हमें नहीं पता है तो हम इस फॉर्मूले को अप्लाई नहीं कर सकते। तो फॉर्मूला क्या होगा, upon under root N, sigma upon under root N. Sigma क्या है हमारा, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पॉपुलेशन, ठीक है। ये क्या है, हमें जितना भी सैंपल निकालना है, number of samples to be withdrawn, ये हमारा क्या है, एन है। अब आपको समझ में आ गया होगा मैं क्या कहना चाह रही हूँ। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि अगर हमारे पास पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन या वेरिएंस गिवन ही नहीं है तो ये नहीं है, अगर ये नहीं है तो हम फॉर्मूले को कैलकुलेट ही नहीं कर सकते। ये हमारा एक ऑल्टरनेटिव मेथड है पूरे स्टैंडर्ड डेविएशन के कैलकुलेशन से बचने के लिए। अब हमें देखना है कि जो हमारा ये स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला निकल के आया है, अगर हम इसको उल्टा कर देंगे ना, अगर हम इसको इस तरीके से लिखते तो ये हमारा रिलायबिलिटी का भी मेजर है। रिलायबिलिटी क्या होती है, जब हम कोई भी रिसर्च को करते हैं ना और हम उस रिसर्च में ये देखते हैं कि हम कितने अच्छे से उस रिसर्च को कर रहे हैं, यानी कि इस रिसर्च का जो रिजल्ट निकल के आया उसको रिलायबिलिटी कितनी है, हम उस पर भरोसा कर भी सकते हैं या नहीं। तो स्टैंडर्ड एरर जो होता है वो एक तरीके से प्रिसीजन का भी काम करता है। प्रिसीजन यानी कि एक्यूरेसी बताता है हमें, ठीक है। अगर पॉपुलेशन जो है वो सैंपल के कंपैरिजन में लार्ज नहीं है, सैंपल के कंपैरिजन में लार्ज नहीं है क्या क्या मतलब है, यानी कि अगर हम पॉपुलेशन में से, पॉपुलेशन साइज में से सैंपल साइज घटाएं और ये 0.1 से भी कम आए, ठीक है, विच इज लेस देन 0.1, तो फिर हम करेक्शन फैक्टर को यूज करेंगे। और ये जो करेक्शन फैक्टर होगा ये फाइनाइट पॉपुलेशन करेक्टर फैक्टर माना जाता है। और क्या होता है factor, n minus one upon n minus one, यानी कि ये जो है under root N minus N upon under root N minus one, इसको यूज करने के दो क्राइटेरिया होते हैं। सबसे पहला क्राइटेरिया तो ये है कि जो सैम्पलिंग है, देखिए जब हमारा सैंपल जो है वो बड़ा नहीं होगा, यानी कि पॉपुलेशन और सैंपल का जो बीच का रेशो है, यानी कि इनके बीच का जो सब्ट्रैक्ट करके आएगा, अगर वो लेस देन 0.1 है तो दो सिचुएशन पॉसिबल है। पहले तो ये कि जो सैम्पलिंग है उसमें रिप्लेसमेंट नहीं है, क्योंकि हम पॉपुलेशन से कम मेजर को निकाल रहे हैं तो जो सैम्पलिंग है वो बिना रिप्लेसमेंट के होगी, इसीलिए हम क्या बोलेंगे इसको फाइनाइट पॉपुलेशन करेक्शन फैक्टर। और फिर उस केस में हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला क्या बनेगा, is equal to under root N minus one upon under root N minus one into sigma upon under root n। यानी कि जो हमारा पहला स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला था, standard error of mean का फॉर्मूला था, उसमें हम पॉपुलेशन करेक्शन फैक्टर को यूज करेंगे। ठीक है, अब हम कुछ एग्जांपल्स को देखते हैं। देखिए सबसे पहले एग्जांपल तो ये है, diameter of steel ball bearing produced by a semi automatic machine is known to be distributed normally with mean 12 centimetre. Mean जो आपको गिवन है वो 12 सेंटीमीटर है। स्टैंडर्ड डेविएशन यानी कि सिग्मा आपको 0.1 गिवन है। If we take random sample of size 10, यानी कि साइज 10, एन आपको 10 गिवन है, with replacement then find the standard error of sample mean. Standard error हमें निकालना है सैंपल मीन का। ठीक है, उसका फॉर्मूला हम क्या लगाएंगे, x bar is equal to sigma upon under root n. Sigma क्या है हमारा 0.1, अंडर रूट एन क्या है 10, 0.1 अपॉन अंडर रूट 10। अगर आप इसको पर्टिकुलर फिर से सॉल्व करेंगे, अंडर रूट 10 का निकाल के हम डिवाइड करेंगे तो स्टैंडर्ड एरर क्या आएगा 0.003। If the standard deviation of certain population, यानी कि हमें सिग्मा गिवन है 20, how many cases would require in a sample in order to standard error should not be missed by 2, यानी कि स्टैंडर्ड एरर हमें 2 गिवन है और how many cases से क्या मतलब है, हमें n निकालना है। सेम फॉर्मूला हम इसमें अप्लाई करेंगे। सेम फॉर्मूला अप्लाई करने का मतलब है standard error is equal to standard error is equal to sigma upon under root n. Value को सब्सटीट्यूट करेंगे, स्टैंडर्ड एरर की वैल्यू 2 गिवन है, सिग्मा हमें 20 गिवन है, अंडर रूट एन, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, 2 under root n is equal to 20, under root n is equal to 20, फिर ये इधर डिवाइड में जाएगा, divide by 2 is equal to 10। अब हमें अंडर रूट एन जो है वो 10 गिवन है, अब हम इसका स्क्वायर करेंगे। अगर हम इसका स्क्वायर करेंगे तो एन जो है, अगर हम अंडर रूट का स्क्वायर करते हैं किसी का भी तो वो सेम वैल्यू आ जाती है, यानी कि अंडर रूट एन का स्क्वायर करेंगे तो एन ही आएगा और 10 का स्क्वायर 100 आएगा। तो हमारे क्या आंसर आ गया, हमें कितना सैंपल चाहिए, हमें 100 यूनिट्स का सैंपल चाहिए ताकि जो हमारा स्टैंडर्ड एरर है वो 2 के अप्रोक्सीमेट रहे। मैंने आपको बताया स्टैंडर्ड एरर भी अप्रोक्सीमेशन है। देखिए ये हमें क्वेश्चन गिवन है, the US Bureau of Census wishes to, देखिए हमें दो चीजें समझने वाली है। स्टैंडर्ड एरर जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा सैंपल साइज के, यानी कि जो स्टैंडर्ड एरर है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा सैंपल साइज के, और वो स्टैंडर्ड एरर के फॉर्मूले से ही पता चलता है। हमारा फॉर्मूला होता है sigma upon under root n, यानी कि ये दोनों इनवर्सली रिलेटेड है। अगर हमारा सैंपल साइज बढ़ेगा तो स्टैंडर्ड एरर खुद पे खुद कम हो जाएगा। इसीलिए रिकमेंड किया जाता है कि जो जब मैंने आपको बताया था how to choose a good sample, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि एडिक्वेसी जो होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, यानी कि एक एडिक्वेट अमाउंट में सैंपल को विड्रॉ करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
इसीलिए जो स्टैंडर्ड एरर है, जैसे जैसे हम सैंपल साइज को बढ़ाते जाएंगे हमारा स्टैंडर्ड एरर कम होता जाएगा। इसीलिए एक, एक पर्टिकुलर सैंपल को लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जितने भी हमने अभी तक स्टैंडर्ड एरर को डिस्कस किए हैं वो इनमें एक अजम्पशन है कि सैम्पलिंग या तो इनफाइनाइट पॉपुलेशन से है जो, या तो फिर सैम्पलिंग जो है वो रिप्लेसमेंट के साथ की गई है, जैसे कि मैंने आपको बताया था रिप्लेसमेंट के। लेकिन जो रियल लाइफ प्रॉब्लम होती है उसमें सैम्पलिंग जो होती है वो कई बार उसमें रिप्लेसमेंट पॉसिबल नहीं होता है, यानी कि विदाउट रिप्लेसमेंट भी होती है। जब अगर हमारे पास कोई भी ऐसी सैम्पलिंग है जो विदाउट रिप्लेसमेंट हुई है और ये एग्जाम में, एग्जाम के क्वेश्चंस में मेंशन है, अगर ये मेंशन नहीं है तो हमें पहले वाला केस ही लेना है, लेकिन अगर ये मेंशन है तो हम करेक्शन फैक्टर जो होगा अंडर रूट एन एन इससे उसको मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। That's it for today's videos guys. आपको उम्मीद करती हूँ मैं आपको मेरा वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। बहुत छोटा सा टॉपिक है स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन, उसमें मैंने आपको समझाया स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन क्या होता है, उसका formula, finite population correction factor, and फिर हमने दो एग्जांपल्स को सॉल्व किए हैं। जो जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं उनमें इसी तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, या तो आपसे एन पूछा जाता है या फिर स्टैंडर्ड एरर पूछा जाता है या फिर रिलेशन पूछा जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम शुरू करेंगे काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन को। आपको मेरी वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो please like the video, share it with your friends and subscribe to the channel. Subscribe करने के बाद make sure to hit the notification bell, ताकि नेक्स्ट टाइम मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। Until next time, thank you so much.